हेलो दोस्तों, sociology classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं developmental projects as ecological concerns. मतलब जो भी Developmental projects in India में हुए थे वो लोग हमारे एनवायरनमेंट के लिए, इकोलॉजी के लिए कैसे प्रॉब्लम बना और इनके अगेंस्ट क्या-क्या मूवमेंट हुए हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं ये डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स में चार जो प्रोजेक्ट्स सबसे इम्पोर्टेंट है उनको हम डिस्कस करेंगे। पहला है Tehri Hydroelectric Project, उसके बाद Narmada River Valley Project, फिर Bhopal Gas Leak और Chilika Shrimp Farm. ये सारे प्रोजेक्ट क्या है, इनका Ecological Concerns क्या है, ये लोग क्यों प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, ये सारे चीज़ें हम डिटेल में देखेंगे। और इनके साथ-साथ हम देखने की कोशिश करेंगे कि इनके अगेंस्ट क्या-क्या मूवमेंट हुए थे, ये सारे प्रोजेक्ट्स के अगेंस्ट क्या-क्या मूवमेंट हुए थे और उनके leaders कौन थे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को Like और शेयर कर देना, क्योंकि शेयरिंग is caring. यहाँ पर आपको IGNOU के सारे मटेरियल्स मिलेंगे, सोशियोलॉजी के सारे मटेरियल्स मिलेंगे, प्लेलिस्ट बना दिया गया है, आप लोग प्लेलिस्ट से भी स्टडी कर सकते हैं। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। पहले हम देखते हैं कि Tehri Hydroelectric Project क्या है, इस प्रोजेक्ट को लेके इतना प्रॉब्लम क्यों है। ये जो थेरी डैम है, ये Tehri Hydroelectric Project मतलब ये एक डैम है, बहुत बड़ा डैम, जिस डैम से इलेक्ट्रिसिटी होगा, इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न होगा। इस प्रोजेक्ट, ये एक प्रोजेक्ट है जो उत्तराखंड में थेरी नाम के एक डिस्ट्रिक्ट में ये चलाया गया था। इसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी। यहाँ पर जो हिमालयस के ये नीचे का भाग है, हिमालयस का निचला हिस्सा है ये हिमालय जियो सिस्टम का, उस जगह पर बहुत ज़्यादा अर्थक्वेक होती है, वो अर्थक्वेक प्रोन जोन है। वहाँ पर लोग अगर इतना बड़ा डैम बनाएंगे तो वो डैम टिकेगा कि नहीं टिकेगा, उस बात को लेकर भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। फिर वो डैम बनाने के लिए बहुत सारे लोगों को वहाँ से हटना होता था। वो लोगों को बहुत सारे विलेजेस ऐसे थे जिनको डिस्प्लेस होना पड़ेगा, लेकिन वो जो लोग थे वो तो वहाँ पर बहुत जनरेशन से रह रहे हैं, वहाँ पर वो लोग यूज टू हो गए हैं। वो लोग अगर उनको डिस्प्लेस का किया गया तो, तो वो लोग और किसी जगह पर जाके बसना पड़ेगा, उनका जो सिस्टम है, लाइफस्टाइल है, सब कुछ चेंज होना पड़ेगा। इसलिए उस जगह, उस प्रोजेक्ट को लेके बहुत ज़्यादा मतभेद थे। मेनली मतभेद था कि वहाँ पर जो बनाया जा रहा है डैम वो टिकेगा कि नहीं टिकेगा, वो कितना साइंटिफिक है और कितना नॉन साइंटिफिक है, इसको लेके बहुत ज़्यादा डिबेट बनी थी। अब इस प्रोजेक्ट को लेके जो मूवमेंट था उसको कहा जाता है थेरी डैम कॉन्फ्लिक्ट। यहाँ पर इस मूवमेंट का लीडर थे सुंदरलाल बहुगुणा। सुंदरलाल बहुगुणा हमारा सोशियोलॉजी के पर्सपेक्टिव से बहुत एक बड़ा थिंकर है। उन उन्होंने थेरी डैम कॉन्फ्लिक्ट में भी अपना हिस्सा निभाया था। उनका और भी बहुत सारे मूवमेंट्स है और बहुत सारी सोशियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ भी है। यहाँ पर इशू क्या था? यहाँ पर मेन इशू था कि यहाँ पर जो भी लोग हैं वो उन लोगों को दूसरी जगह शिफ्ट किया जा रहा था। यहाँ पर जो एनवायरनमेंट है वो एक वीक इकोसिस्टम है। अगर ये डैम बना तो उस जगह का जो इकोसिस्टम है वो भी टूट जाएगा, वो भी प्रॉब्लम में आ जाएगा। यहाँ के लोग, यहाँ के पशु पक्षी, यहाँ के पेड़ पौधे सारे नष्ट हो जाएंगे। इसके वजह से वहाँ पर एक कॉन्फ्लिक्ट का सिचुएशन बना और जिस इसका एक मूवमेंट बन गया जिसको लीड कर रहे थे सुंदरलाल बहुगुणा। ये धीरे धीरे करके ये प्रोटेस्ट एक बड़ा जगह पर पहुंच गया। फिर इसको लेके सरकार भी बहुत सशक्त हो गई थी। ये जो डैम है, ये डैम कहाँ पर सिचुएटेड है? ये डैम भागीरथी रिवर पर सिचुएटेड है। ये थैरी गढ़वाल बल्कि डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड में, उस जगह पर ये डैम डैम बना है। वहाँ के जो आसपास के लोग हैं सभी मिलकर सुंदरलाल बहुगुणा के साथ वो मूवमेंट किए थे। इस वजह से सरकार बहुत इसके लिए सोचना पड़ा और आखिर में बहुत सारे चेंजेस भी करना पड़े। अब देखते हैं Narmada valley project. Narmada valley project में क्या है मेनली? नर्मदा रिवर जो है ये बहुत सारे जगहों से जाके गुजरता है। ये मध्य प्रदेश, गुजरात, इन शहरों से भी गुजरता है। ये एक इंडिया का सबसे बड़ा डैम प्रोजेक्ट है। यहाँ पर एक डैम नहीं, यहाँ पर बड़े-बड़े तीस डैम, थर्टी मेजर डैम्स बने थे ये ये नर्मदा रिवर के ऊपर। ये बनाने का बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट था। यहाँ पर लगभग थ्री थाउजेंड से फोर थाउजेंड तक डैम बनाने की बात की गई थी। इसके वजह से बहुत सारे लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ रहा था, बहुत सारे लोगों को अपनी जगह से हटना पड़ रहा था, जो भी उनका उपजाऊ ज़मीन है वो छोड़ना पड़ रहा था, उनको दूसरी जगह पर शिफ्ट होना पड़ रहा था। इसके वजह से ये Narmada River Valley का जो प्रोजेक्ट है ये बहुत एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था उस वक्त। इंडिया गवर्नमेंट ने उस वक्त सोचा था कि अगर डैम्स बनाएंगे तो हमारा कृषि बहुत अच्छा होगा, हमारा खेत खलियान बहुत अच्छा होगा, लेकिन इसकी वजह से जो सारे कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे वो लोगों ने उस चीज़ को दिमाग में नहीं रखा था।
इसके वजह से वहाँ पर जो जो ट्राइबल पॉपुलेशन था, वो tribal population 80 percent tribal population था, वो 80 परसेंट ट्राइबल पॉपुलेशन को अपना जगह छोड़ना पड़ रहा था। वहाँ पर एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट सब कुछ नष्ट करना पड़ रहा था। इसके वजह से बहुत सारे लोगों ने मिलकर बहुत सारे जगहों पर ये Narmada River Valley Project को लेके प्रोटेस्ट हुआ। यहाँ पर हंगर स्ट्राइक, ऐसे मूवमेंट्स, रोड ब्लॉक करना, ये सारे चीज़ें इस Narmada River Valley Project में देखा गया है। इसको बंद करने के लिए बहुत सारे लोगों ने इकट्ठा होकर मूवमेंट किया है। ये जो नर्मदा बचाओ का जो प्रोजेक्ट है, इस मूवमेंट को कहा जाता है Narmada Bachao Andolan. इसको लीड किया था मेधा पाटकर ने, लेकिन मेधा पाटकर के साथ भी बहुत सारे leaders भी थे जिन्होंने इस पर Narmada Bachao andolan पर बहुत ज़्यादा काम किया था। ये जो इशू है ये एक सोशल मूवमेंट है जहाँ पर बहुत सारे लार्ज डैम्स बन रहे थे नर्मदा रिवर के ऊपर। इनको बंद करने के लिए ये एक सोशल मूवमेंट बना था। नर्मदा रिवर हमारा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात से होकर गुजरता है, इसलिए ये उन तीनों जो राज्य है, तीनों स्टेट में ही बन रहे थे ये डैम्स। इसके वजह से आप लोग सोच सकते हैं कि कितना बड़ा प्रोजेक्ट है जहाँ पर तीन से चार हज़ार तक डैम्स बन रहे थे। मतलब ये बहुत सारे लोगों को हटने की चीज़ है और यहाँ पर इकोसिस्टम, इकोलॉजी सारी चीज़ बहुत डिस्ट्रॉय हो रही थी, फॉरेस्ट भी बहुत ज़्यादा नष्ट हो रहा था। यहाँ पर मेनली इफेक्ट हो रहे थे ट्राइबल पॉपुलेशन, इसलिए ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और इसके अगेंस्ट जो मूवमेंट है इसको Narmada Bachao andolan कहा जाता है। ये आप लोग थोड़ी अच्छी तरीके से स्टडी करना। अब देखते हैं Bhopal Gas Leak. Bhopal Gas Leak के बारे में हम सब तो सुने ही हैं, लेकिन इसमें क्या-क्या हुआ था। इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ था। ये एक भोपाल में एक गैस सेंटर था, गैस चैम्बर था, जिसको कहा जाता है United Carbide plant. United Carbide plant में गैस लीक हो गया था। इस गैस लीक होने के वजह से बहुत सारे लोग को मौत हो गई थी और बहुत सारे लोग अफेक्टेड भी हो गए थे। ये इंडियन हिस्ट्री में या फिर वर्ल्ड हिस्ट्री में एक बहुत ही ख़राब एक डिज़ास्टर है जिसके बारे में किसी ने नहीं सोचा। जब लोग रात में सो रहे थे, ये दो और तीन दिसंबर 1984 के रात में हुआ था। जब लोग सो रहे थे तब ये चीज़ हुआ था और बहुत ज़्यादा लोग इससे अफेक्टेड हुए थे। इसका इफेक्ट आज आज भी हम वहाँ पर देख सकते हैं। बहुत सारे लोग जो जन्मते हैं वो लोग विकलांग होते हैं, उनका हाथ पैर में पोलियो के जैसा जो सिम्टम्स है वो दिखाई देता है। इसके वजह से ये Bhopal Gas Leak एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर है। उसके बाद ही इंडियन गवर्नमेंट ने इसको लेकर मतलब कोई भी प्लांट लगाने से पहले बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस कर दिया है। ये जो प्लांट था, ये प्लांट मेनली था पेस्टिसाइड्स का, मतलब जो खेत खलियान में चीज़ें यूज़ होता है पेस्टिसाइड्स बनाने का एक चैम्बर। यहाँ पर जो गैस था उसको कहा जाता है मिक, मिथाइल आइसोसाइनाइड। ये गैस लीक हुआ था उस चैम्बर से। अब ये Bhopal Gas Leak जो ट्रेजेडी था ये सेकेंड दिसंबर 1984 को हुआ था। यहाँ पर जो गैस लीक हुआ था वो है मिथाइल आइसोसाइनेट और जो वो प्लांट का नाम है United Union Carbide India Limited. ये चीज़ हमें, ये ट्रेजेडी है इंडियन हिस्ट्री में बहुत बुरी एक ट्रेजेडी है। ये एक केमिकल एक्सीडेंट है, लेकिन ये केमिकल एक्सीडेंट हम डायरेक्टली नहीं कर कह सकते क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोगों की लापरवाही की वजह से ये चीज़ हुआ था। जो कंपनी था उनका भी लापरवाही था और जो लोग इसको देख रेख कर रहे थे, जिन्होंने इसको मुख मतलब लाइसेंस दिया, सभी लोगों का इसमें बराबर हाथ था। अब देखते हैं Chilika shrimp farm. Shrimp farm जो हमारा श्रिम्प होता है जिसे चिंगड़ी कहते हैं, वो उड़ीसा में सिचुएटेड है। ये चिल्का जो लेक है ये उड़ीसा में सिचुएटेड है। ये एक लेक है जहाँ पर बहुत सारे बर्ड्स रहते हैं, बहुत सारे फिशेस रहते हैं। यहाँ पर बहुत एक इकोसिस्टम इनका एक बन गया था। यहाँ पर फिश और मरीन लाइफ बहुत अलग है दूसरी जगह से, लेकिन प्रॉफिट के लिए वहाँ पर एक integrated shrimp farming project start किया गया था। जो बहुत पैसे वाले थे उन लोगों ने मिलकर यहाँ पर एक श्रिम्प फार्मिंग स्टार्ट किया था, जिसके वजह से बहुत सारे इकोसिस्टम में चेंजेस करने पड़ रहे थे। उस लेक में खाना एक्स्ट्रा देना पड़ रहा था, वहाँ पर जो पानी है पानी को चेंज किया जा रहा था ताकि वो लोग श्रिम्प फार्म कर सके। उस जगह पर श्रिम्प फार्मिंग के उपयुक्त बनाने के लिए वो लोग काम कर रहे, कर रहे थे, जिसकी वजह से वहाँ का जो इकोसिस्टम है वो ख़राब हो रहा था, बहुत सारी मछलियाँ मर रही थी। इसके वजह से वहाँ कर जो वहाँ का जो लोग है वो लोगों ने प्रोटेस्ट करने का सोचा था। उन लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने मिलकर उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया था। मेनली जो फिशरमैन्स थे उस जगह पर से मछली पकड़ के बेचते थे, उन लोगों ने प्रोटेस्ट स्टार्ट किया था, क्योंकि उनका जो खाने का चीज़ है, उन लोग जिस चीज़ से अपना घर चलाते हैं सारे चीज़ ख़त्म हो रहा था। वहाँ पर मेरीन लाइफ भी ख़त्म हो रहा था, वहाँ पर इकोसिस्टम, एनवायरनमेंट सारे चीज़ों में प्रॉब्लम हो रही थी। इसलिए वहाँ पर मूवमेंट हुआ। उस वहाँ पर जो मूवमेंट था उसको बोला जाता है Chilika bachao andolan. इसको लीड किया था चित्तरंजन सारंगी ने। यहाँ पर जो इशू था, मेन इशू ये था जो श्रिम्प फार्मिंग प्रोजेक्ट है चिल्का लेक में, उसकी वजह से बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी और मेनली उस उस जगह का इकोसिस्टम में बहुत चेंजेस हो रहे थे। इसके वजह से एक मूवमेंट क्रिएट हुआ जिसको कहा जाता है Chilika bachao andolan. चिल्का लेक मेनली हमारा पुरी, खोरदा और गंजम डिस्ट्रिक्ट जो उड़ीसा में सिचुएट है, ये तीन डिस्ट्रिक्ट को मिलाकर बनता है। ये तीनों डिस्ट्रिक्ट के अंडर ये चीज़ होती है। ये हमारा उड़ीसा स्टेट में होता है। इसको लेकर भी बहुत प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम था कि ये प्रोजेक्ट क्यों क्यों हुआ था। बाद में धीरे धीरे ये प्रोजेक्ट बंद हो गया ये मूवमेंट के चलते। अगर आपको आज का क्लास अच्छा लगा हो तो Like और सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना, क्योंकि शेयरिंग is caring. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और दोस्तों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।